नमस्कार दोस्तों, codefix में आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं how to append in empty list, how to add single item in a list और how to join two list with using extend method. ये तीन चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊंगा, आप बने रहिए वीडियो के साथ। देखिए यहाँ पे हम चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने क्या किया, एक रोल नंबर के नाम से एम्प्टी लिस्ट ली है, एम्प्टी लिस्ट ली है। अब ये लिस्ट है, इसका टाइप जानने के लिए हम टाइप मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो ये टाइप मेथड क्या करता है, किसी भी ऑब्जेक्ट का टाइप बताता है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे एक प्रिंट कमांड के साथ इसका टाइप, अ, प्रिंट करके दिखाया है कि ये लिस्ट है। उसके बाद मैंने एक फॉर लूप यूज़ किया है। देखिए फॉर लूप में क्या कर रहा हूँ, एक आई वेरिएबल मैंने लिया है और रेंज मेथड यूज़ करा है एक से दस तक, ताकि वो एक से दस तक की वैल्यू इसमें अपेंड करे। लिस्ट में ऐड करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, लिस्ट में ऐड करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं। या तो हम उसमें कोई वैल्यू अपेंड कर सकते हैं, ठीक है, उसमें एक के बाद एक करके वैल्यू डाल सकते हैं, या हम दो लिस्ट को मर्ज करके एक्सटेंड कर सकते हैं। मैं आगे जाके बताऊंगा ये कैसे होता है। अभी हम वन बाय वन करते हैं। अभी हम append method यूज़ कर रहे हैं। append method में क्या कर रहे हैं, लूप एक से लेके दस तक चलेगा, दस तक की रेंज में, यानी वो नाइन टाइम चलेगा और वो one by one roll number उसमें ऐड करता चले जाएगा। ये फॉर लूप यहाँ से यहाँ तक यही काम कर रहा है। उसके बाद दूसरा कोड लिखा हुआ है यहाँ पर, how to add a single item, ठीक है। सिंगल आइटम करने के लिए क्या कर सकते हैं, सेम append ही यूज़ कर सकते हैं। append method क्या करता है, जो सबसे आखिरी पोजीशन होती है वहाँ पे जाके उसको ऐड करता है। तो अगर आप मैनुअली एक सिंगल आइटम ऐसे स्ट्रिंग डालेंगे तो वो क्या करेगा, लिस्ट के एंड में जाके उसे भी append कर देगा। ये भी मैंने एक प्रिंट कमांड दिया है। उसके बाद तीसरी चीज़ इस वीडियो में है how to join two list with using extend method. इसमें हमने क्या किया है, एक list वन लिया है जिसमें हमने वन टू थ्री वैल्यू डाली है और फिर उसको मैंने प्रिंट किया है list one value before extend method is, जो लिस्ट की वन वैल्यू होगी जो कि वन टू थ्री होगी। और उसके बाद लिस्ट टू लिया है जिसमें हमने चार पाँच छः करके हमने वैल्यू डाली है। अब इन दो लिस्टों को हम दोनों को ज्वाइन कर रहे हैं। ज्वाइन कैसे करेंगे, extend method यूज़ करके। तो हम क्या कर रहे हैं, list one dot extend और उसमें डाल देंगे लिस्ट टू को। इस तरीके से हम दो लिस्ट को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद मैंने उसे प्रिंट कर लिया है, updated value in list two, list one is list one. List one हमने इसलिए प्रिंट किया क्योंकि लिस्ट वन के एंड में लिस्ट टू ऐड हो गई है। तो देखिए मैं इसको रन करके दिखाता हूँ, आप वन बाय वन सब देख सकते हैं। पूरा प्रोग्राम मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया किस तरीके से किया है मैंने। देखिए अब मैं लाइन बाय लाइन आपको दिखाता हूँ। <clears throat> ये पहले लाइन में हमने ब्लैंक लिस्ट लिया था, और उसके बाद टाइप पेस्ट किया था कि इसका टाइप बताइए। तो यहाँ पे इसने देखिए class का टाइप बता दिया लिस्ट। उसके बाद ये जो लूप का कोड है हमारा यहाँ से यहाँ तक, इसमें क्या हो रहा है, एक से लेके दस तक के रेंज के नंबर प्रिंट हो रहे हैं। तो लास्ट वाले नंबर को छोड़ देता है, तो एक से नौ तक प्रिंट होगा। वो एक से नौ तक वो एक एक करके लिस्ट में append कर रहा है, append method के थ्रू रोल नंबर में डाल रहा है। तो इसका आउटपुट है आपका ये वाला। आप यहाँ देख सकते हैं one two three four five six seven eight nine तक उसने एक लिस्ट में वैल्यू append कर दी है। उसके बाद हमने how to add a single item, single item में जो हमारे पास नौ तक की लिस्ट थी हमने उसमें Hello ऐड किया। Hello ऐड आप देख सकते हैं कि ये नौ तक की जो हमारी लिस्ट है उसके सबसे आखिरी में Hello append हो गया है यहाँ पर लास्ट पोजीशन पे, ठीक है। उसके बाद में मैंने दो लिस्ट बनाई थी, एक लिस्ट में वन टू थ्री था और एक लिस्ट में फोर फाइव सिक्स था। तो देखिए बिफोर Extend करने के हमने यहाँ पे Extend method यूज़ किया था दोनों लिस्ट को ज्वाइन करने के लिए। तो बिफोर जो Extend है वो वन टू थ्री है, ठीक है। और जब हमने जोड़ दिया है वन टू थ्री को फोर फाइव सिक्स से जोड़ दिया है तो हमारी फाइनल लिस्ट तैयार हो गई है इस तरीके से। Updated value in list one is one two three four five six. तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये append method और Extend method किस तरीके से काम कर सकते हैं। इवन आप स्पेसिफिकली इंडेक्स वैल्यू देके भी append कर सकते हैं। तो आपने देखा दोस्तों कि किस तरीके से हम इंडेक्स वैल्यू append और Extend method यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में बहुत क्लियर से आपको समझ आ गया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में जहां आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। और ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Bye bye.